महामेट्रो के गड्डी गोदाम स्थित निर्माणाधीन देश के सबसे बड़े डबल डेकर के निर्माण के लिए गर्डर लॉन्चिंग का कार्य शुरू किया गया। शुक्रवार को महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रिजेश दीक्षित ने कार्यस्थल का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों और कर्मियों का हौसला बढ़ाते हुए बेहद चुनौतीपूर्ण कार्य को सावधानी और सतर्कतापूर्वक करने का सुझाव दिया।
गड्डी गोदाम मेट्रो स्टेशन के समीप डबल डेकर का निर्माण किया जा रहा है। गर्डर लॉन्चिंग स्थल के समीप ही भारतीय रेल के दिल्ली मार्ग पर ब्रिज होने से ट्रेनों का आवागमन निरंतर जारी है। बेहद संकरी जगह पर किए जा रहे कार्य और भारी भरकम गर्डर की काफी ऊंचाई पर की जा रही है। 500 टन और 300 टन वजन क्षमता की क्रेन गर्डर लॉन्चिंग के लिए लगाई गई है। 200 अधिकारी, कर्मचारी, इंजीनियर और श्रमिक काम में जुटे हुए हैं। निरीक्षण के दौरान प्रबंध निदेशक डॉक्टर दीक्षित ने बड़ी बारीकी से गर्डर लॉन्चिंग का अवलोकन किया। एक गर्डर का वजन करीब 9 टन के करीब है। गर्डर लॉन्चिंग का काम 24 घंटे जारी है। क्षेत्र के नागरिकों और कार्यस्थल पर मौजूद कर्मियों को सतर्क करने के लिए बाकायदा माइक पर उद्घोषणा कर सतर्क रहने के निर्देश दिए गए। जमीनी स्तर से 24 मीटर ऊंचाई पर काम किया जा रहा है। गड्डी गोदाम चौक से कार्यस्थल की ओर जाने वाले मार्ग पर भारी और हल्के वाहनों के आवागमन पर रोक लगाई गई। बुटीबोरी एमआईडीसी में स्टील ब्रिज गर्डर निर्माण किया गया है और अब इसे ट्रेलरों की मदद से बुटीबोरी से गड्डी गोदाम तक सड़क मार्ग से लाया जा रहा है। देश में पहली बार इस स्थान पर एक अलग संरचना के साथ चार स्तरीय संरचना का निर्माण किया जा रहा है। बहुत व्यस्त और मुख्य रूप से व्यस्त रेलवे लाइन गड्डी गोदाम में आरयूबी में निर्माण कार्य किया जा रहा है। गड्डी गोदाम क्रॉसिंग की संरचना में चार स्तरीय परिवहन प्रणाली है। पहले स्तर पर यातायात के लिए एक भूमि मार्ग मौजूदा आरयूबी मार्ग होगा। दूसरे स्तर पर एक रेलवे ट्रैक होगा। तीसरे और चौथे स्तर पर एक फ्लाईओवर और एक मेट्रो लाइन होगी। महामेट्रो कंस्ट्रक्शन साइट वर्कर्स को प्रोत्साहित करते हुए लगातार मेगाफोन की मदद से गाइडलाइंस मुहैया करा रही है। भारतीय रेलवे का संचालन करते समय उचित एहतियाती उपाय किए जा रहे हैं। महामेट्रो द्वारा जमीन से 24 मीटर की ऊंचाई पर चुनौतीपूर्ण कार्य पूरा किया जा रहा है।